नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the level ten studies में। दोस्तों आज हम बात करेंगे बीएड के expected cut off के बारे में और कल हमने जो आंसर्स दिए थे उसके सुधार के बारे में हमने क्या करेक्शन करा है, इसमें हमने कुछ आंसर गलत दिए थे उसके बारे में हम आज बात करेंगे। यदि आप इस चैनल पे नए हैं, the level ten studies में नए हैं, तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। यदि आपको क्विज करने हो तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों पहला क्वेश्चन देखते हैं, आकाश नीला क्यों दिखाई देता है? दोस्तों ये क्वेश्चन ही इन्होंने मतलब क्वेश्चन तो सही पूछा है पर इसमें आंसर सही नहीं दिए हुए। इसका स्कैटरिंग की वजह से हमें जो स्काई सीम्स ब्लू, स्कैटरिंग की वजह से हमें आकाश नीला दिखाई देता है। तो हमने कल इसका आंसर डी दिया था, तो या तो इसे H P U Himachal Pradesh university इस क्वेश्चन को स्क्रैप कर देगा या पता नहीं, देखते हैं क्या आंसर देता है उसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये according to Wood dispatch the medium of instruction should be. Wood dispatch के अनुसार अनुदेश का माध्यम होना चाहिए। दोस्तों वुड डिस्पैच बहुत इंपॉर्टेंट वो था, क्या बोलते हैं, एक कमीशन था एजुकेशन से रिलेटेड। ये दोस्तों अठारह सौ चौवन में आया था। इसे एजुकेशन का मैग्ना कार्टा भी कहते हैं दोस्तों। इसने दो बात, इसमें दो चीज़ों में बारी बात की थी, एक प्राइमरी एजुकेशन और एक हायर एजुकेशन। दो जो जो दोस्तों प्राइमरी एजुकेशन थी वो किस लैंग्वेज में होनी चाहिए थी? वो दोस्तों वर्नाकुलर, मतलब स्थानीय भाषा में, जो माँ की भाषा है उसी में शिक्षा दी जाए बालक को, ये होना था प्राइमरी एजुकेशन में। और दोस्तों जो हायर एजुकेशन थी वो दोस्तों किससे होनी चाहिए थी? वो इंग्लिश, अंग्रेजी, अंग्रेजी का माध्यम होना चाहिए था हायर एजुकेशन का, यही बोला था। और इसमें ये पूछा था, कल हमने सिर्फ स्थानीय दे दिया था, इसका जो राइट आंसर है option D, option D English and vernacular language. ठीक है, Wood dispatch medium of instruction क्या होना चाहिए था? इंग्लिश एंड वर्नाकुलर लैंग्वेज। इसे ध्यान रखिएगा, ये हमने कल गलत दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या है, क्वेश्चन नंबर 46। ये हिंदी से, हिंदी के गद्यांश के कुछ क्वेश्चन थे, ये हमसे गलत हुए थे। इस दुनिया में कहाँ सुनी होती है, इस दुनिया का संकेत है। दोस्तों जो इस दुनिया किससे, किसको मतलब डील कर रहा है इस दुनिया, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन है गांव से शहर, आप से गरीब, इसको डील कर रहा है, इसकी तरफ संकेत कर रहा है दुनिया, इस मतलब कॉम्प्रिहेंशन में जो यह गद्यांश आया था। और दोस्तों 47 क्वेश्चन देखते हैं क्या है, प्रस्तुत गद्यांश साहित्य की किस विधा के अंतर्गत आएगा? दोस्तों जो इस मतलब जो ये गद्यांश दिया हुआ था कुछ इससे पहले 47 का जो राइट आंसर था ऑप्शन सी संस्मरण, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ध्यान रखिए, कर लीजिएगा इसे ठीक कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इंग्लिश के रिलेटेड क्वेश्चन है, इसमें ग्रामेटिकल एरर देने थे और हमने भी इसमें एरर ही दे दी है, इसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं आपसे। ठीक है, ये जो इसका राइट आंसर अब मैं आपको साथ शेयर कर रहा हूँ, the night अबॉर्डेड हिज, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए प्राइड वाइफ। ठीक है, इसे आप करेक्ट कर लीजिएगा, प्राइड वाइफ, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, I did I did not mind he has only thought his hat, give meaning of this phrase. मतलब इसका फ्रेज, फ्रेज का मीनिंग पूछ रहा है दोस्तों। इसका जो राइट आंसर आता है option A talking nonsense, talking nonsense का राइट आंसर है 54 क्वेश्चन का, आप इसे ठीक कर लीजिएगा, कल हमने गलत दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या है, ये अगला question, it certainly is attractive but is it genuine. इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए जेन्युइन। ध्यान रखना दोस्तों, इसको सही कर लें। 52 का, सॉरी 62 का आंसर ऑप्शन ए है जेन्युइन। दोबारा देखते हैं 50 62 का आंसर क्या है, ऑप्शन ए जेन्युइन। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ये 65 क्वेश्चन है इंग्लिश में। How did the new young neighbour spend his spend her day, her day, ठीक है दोस्तों, डेज। इसका जो राइट आंसर है, कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन था दोस्तों, इसका राइट आंसर है option D, she spend her time learning to read and write. Option D इसका राइट आंसर आना था। कल हमने ये क्वेश्चन भी गलत दिया था, प्लीज़ इसे करेक्ट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 56 है, what was the major argument in the house about. दोस्तों अ, मतलब हाउस के बारे में क्या मेजर आर्गुमेंट थे इस कॉम्प्रिहेंशन के अनुसार। इसका जो आंसर आना था option C, the young, the young girl had been wasting her time instead of working. ठीक है, इसका जो आंसर आना था ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है 66 का। ठीक है, इसे करेक्ट कर लेना, हमसे कल गलती हो गई थी, मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, सॉरी। अगले क्वेश्चन देख दोस्तों, अगला क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे हम बात करते हैं जो बीएड है, जो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में बीएड है, वहाँ पे जो गवर्नमेंट सीट्स है दोस्तों, गवर्नमेंट सीट्स है जो एचपी यूनिवर्सिटी है शिमला में, उसकी सीट है 100, वहाँ पे 100 सीट्स है दोस्तों। और जो government college of teacher education है धर्मशाला में, वहाँ पे सीट है 250। और दोस्तों यहाँ पे सीट किस तरह से बटी हुई है दोस्तों, ये सीट है ये इसके अनुसार बटी हुई है। जो आर्ट एंड कॉमर्स की सीट है इसमें 50% सीट है, मतलब 175 के अराउंड इनकी सीट्स है दोस्तों। और साइंस और जो साइंस बैकग्राउंड की सीट है जैसे मेडिकल और नॉन मेडिकल की, मेडिकल में बैठता है दोस्तों 87.5 और यहाँ पे भी 87.5 बैठता है, ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा। मतलब 175 सीट्स यहाँ हो जाती है सीट, ठीक है। यहाँ पे मतलब इस तरह से कुछ है यहाँ पे इनका सिस्टम एचबीयू का। और मैं हमने कुछ प्रिडिक्ट कट ऑफ का expected cut off predict किया है दोस्तों। ये हमने किस तरह प्रिडिक्ट किया है, हमने जो लास्ट ईयर का लास्ट ईयर था, ये देखिए आप, लास्ट ईयर था जैसे ये मेडिकल का, मेडिकल जो मेडिकल का बीएड मेडिकल का 2019 का जो रिजल्ट आया था उस पर हमने देखा है, मतलब टॉप के कुछ स्टूडेंट्स के हमने मार्क्स दिखाया, 30 तक ले गए थे हम मार्क्स को देखते देखते, है ना। उसमें हमने जनरल कैटेगरी का ही कट ऑफ चेक किया है, जनरल कैटेगरी का, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमने मेडिकल का चेक किया है, यहाँ पे हमने नॉन मेड का चेक किया है, non B S C, B S C non medical का चेक किया है, ठीक है। और यहाँ पे हमने दोस्तों कॉमर्स एंड आर्ट्स का चेक किया है, ठीक है। यहाँ पर highest cut off, highest mark इसमें 111 गए थे और यहाँ पे जो गए थे 114 गए थे और यहाँ पे गए थे दोस्तों 105 नंबर नॉन मेडिकल में। तो दोस्तों हमने एक कट ऑफ का कुछ आइडिया लगाया है अपने हिसाब से पिछले साल को देखकर, क्योंकि हमारे पास दोस्तों इस साल का जैसे मतलब बच्चों ने पेपर दे दिया है तो इसका हमारे पास दोस्तों सैंपल स्पेस नहीं था, ठीक है। हम यहाँ पे मतलब प्रिडिक्ट नहीं कर पाते किस तरह कट ऑफ है, तो हमने पिछले साल का ही देख लिया। और देखो हमने कुछ Cut off का प्रिडिक्शन इस प्रकार किया है, जैसे मेडिकल जो स्टूडेंट है दोस्तों उनका कट ऑफ हमने सत्तानवे प्लस या सत्तानवे माइनस के आसपास जा सकता है। मतलब दोस्तों सत्तानवे सौ यहाँ पे कितना हो गया ये चौरानवे, इसके बीच में इसका कट ऑफ हो सकता है, चौरानवे से सौ के बीच में इसका कट ऑफ हो सकता है। और नॉन मैट का कट ऑफ कितना हो सकता है दोस्तों, एक सौ आठ और एक सौ दो के बीच में, ठीक है, इसका कट ऑफ ये हो सकता है। और आर्ट्स एंड कॉमर्स का मतलब ये जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं, इसे आप ध्यान रखिएगा, ये जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं। यहाँ पे कि दोस्तों ये नाइन्टी सेवन और यहाँ वन ज़ीरो थ्री के बीच में ये कट ऑफ हो सकता है, ठीक है। हम इसकी बात करें, आप इसे मतलब ये expected cut off है हमारी तरफ से, ये रियल कट ऑफ नहीं है, ठीक है। और दोस्तों हमने यहाँ पे कोई जो अन्य मतलब कैटेगरीज है उनका, जैसे एस सी ओ बी सी मतलब एक्स सर्विसमैन एस टी, हमने यहाँ पे उनका कट ऑफ का आइडिया नहीं लिया है, ठीक है, क्योंकि हमारे पास सैंपल स्पेस नहीं है। इसीलिए हमने दोस्तों ये सिर्फ आपके लिए मतलब स्टूडेंट के कुछ पूछ रहे थे कितने कितने मार्क्स बनेंगे, तो हमने एक बता दिया है इस तरह से है। और कुछ कि, किसी स्टूडेंट की क्वारी आई थी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, मैंने बीएड का पेपर नहीं दिया है, हाँ उनको एडमिशन बिल्कुल मिल जाएगा। आप किसी भी मतलब जहाँ पर आप रहते हो वहाँ पर आसपास बीएड के कॉलेज पता कीजिए, वहाँ जाइए और आपको एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। ये इसका मतलब ये था, ये यहाँ पे कुछ मार्क्स है, ये देख सकते हैं आप। और दोस्तों आपको हम हम दोस्तों एक और काम करते हैं, junior office assistant IT J O I T post code one, post code है जिसका आठ सौ सत्रह, ठीक है, इसे आप ध्यान रखिए, पोस्ट कोड आठ सौ सत्रह है, है ना, उसका पोस्ट कोड आठ सौ सत्रह, आठ सौ सत्रह है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT का। हम दोस्तों यहाँ पे रोज IT के क्विजेज और क्लास भी करते हैं इसी चैनल पर, यदि आप उसको देखना चाहते हैं तो उन्हें भी देख सकते हैं, ठीक है। और अभी बस दोस्तों इतना ही है, और इसे देखिए, अपना फीडबैक दीजिए, और हम आपको और भी क्विजेज लेके आते रहेंगे। Thank you.